Welcome to abhimanu IAS। एक और ऐसी वीडियो जिसके अंदर बहुत कुछ इंफॉर्मेशन मिलने वाली है आपके CSAT 2024 के एग्जाम की प्रिपरेशन को कैसे लेके चलें, बात करेंगे सारी। और इस वीडियो में आज हम बात कर Target 27। जब 27 का आंकड़ा सामने आता है तो आपके दिमाग में क्या आता है, कमेंट करके बताइए आपने। जब भी ये 27 आपके दिमाग में आता है तो आपके दिमाग में क्या आता है बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में कि क्या बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, बहुत ज्यादा आसान है, और ये एक्चुअली में है क्या। देखो मैं पहले एक बात बता दूं, 2023 के पेपर को अब टाइम हो चुका है, ठीक है, इसको भूल जाओ। मैं की बात करूंगा जस्ट फोकस ऑन 2024, छोड़ दो। हजारों लाखों बच्चों की तरह वो उस जोन से बाहर निकलिए। जब भी हजारों लाखों बच्चे अभी उसी जोन में फंसे हुए हैं कि 2023 का पेपर ये था, 2024 का कैसे आएगा, क्या 24 में कुछ अलग होगा, क्या 24 का पेपर 23 से मुश्किल होगा, छोड़ दो उसको। मैं सिर्फ दो चीजें बताऊंगा आपको। देखो, एक तो पी स्क्वायर स्ट्रेटजी। आप कहोगे सर ये पी स्क्वायर स्ट्रेटजी क्या है, ये भी बताएंगे, ठीक है। एक अपने कॉन्सेप्ट्स पे काम करना शुरू करो, कॉन्सेप्ट्स पे काम करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक भी नहीं छोड़ना, जितने सब कर डालो, क्लियर। अब पी स्क्वायर क्या है, पी स्क्वायर का मतलब क्या है, पी गुना पी, यही होता है, है ना। जैसे दो के स्क्वायर को हम कैसे लिखते हैं, दो गुना दो, तो P square will be P into P. Patience के साथ प्रैक्टिस, मतलब आपको थोड़ा सा पेशेंस फुली काम करना पड़ेगा अपने कॉन्सेप्ट्स के ऊपर और प्रैक्टिस करनी पड़ेगी एमसीक्यूज की, जब आप कह सकते हो कि आप तैयार हैं 2024 के लिए। वरना 2023 आया था, वैसे 2024 भी चला जाएगा, ठीक है, वैसे 2025 आ जाएगा, आपके अटेम्प्ट जाते रहेंगे और आप सिर्फ एक ही चीज को पकड़ के लेना कि CSAT is difficult. Difficult नाम का कोई शब्द नहीं होता। किसी भी चीज को डिफिकल्ट या इजी क्या बनाती है, आपकी सोच। जो बच्चे CSAT क्वालिफाई कर चुके हैं, मैं भी दिखाऊंगा आपको 51 रैंक, 56 रैंक, उन बच्चों के बारे में बात भी करेंगे। क्या उन बच्चों ने CSAT नहीं किया? क्या उनके पास कोई अलग पेपर आया था? या आप ये मानने पे मजबूर हैं कि आपकी तैयारी उनसे कम थी? एक्सेप्ट करने में देखो, जो सच्चाई है उसे जितनी जल्दी एक्सेप्ट कर लोगे ना, आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा कि आपकी तैयारी उतनी नहीं थी कि आप उस सीट पे बैठ सको। सीधी सी बात तो ये थी, क्लियर, कि आप मेंस का पेपर दे सकें। जो थे लायक वो बन जाएगा आईएएस।
क्योंकि उन्होंने क्या किया, उन्होंने CSAT को इतना सीरियसली लिया जितना जीएस को। उन्हें पता था कि अगर 0.1 मार्क्स भी कम रह गया ना, UPSC will not allow me और them to sit in the examination further. Mains में नहीं बैठने देंगे, वो कहेंगे नहीं आप हमारे तथ्यों पे, आप हमारे पैरामीटर्स पे सेट नहीं बैठ रहे। Point one marks is not a big thing, point five marks not a big thing, two point five marks not big thing, but जो पैरामीटर सेट किए वो सबके लिए सेम है, तो वो तो करना पड़ेगा। ठीक है, तो आज का मेरा क्वेश्चन यही है, व्हाट इज Target 27? बताओ पहले क्या है, what is our Target 27? बताओ। क्वेश्चन ही यहां से शुरू किया, व्हाट इज Target 27? क्या मुझे तकरीबन तकरीबन 27 क्वेश्चन चाहिए क्वालिफिकेशन के? 27 28, यस, हमें 27 क्वेश्चन ठीक करने हैं क्वालिफिकेशन के लिए। बट याद रखिए, नो नेगेटिव मार्किंग। मैं आपसे वादा करता हूं, जो मैं बता रहा हूं वो वो कर लेना। 27 क्या 47 क्वेश्चन भी कराओगे। बट आज के दिन में जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स है ना, अगर मैं फ्रैंकली बोलूं जनता है, वो क्या कर रही है, वो पड़ी हुई है नंबर सिस्टम के पीछे। वो क्या कर रही है, नंबर सिस्टम ले चलो, नंबर सिस्टम कर लो, काम हो गया, नंबर सिस्टम कर लो, काम हो गया। बट क्या अकेला नंबर सिस्टम क्वालिफाई करवा देगा? और कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर करवा देगा तो मेरे पास आओ, मैं करवा देता हूं नंबर सिस्टम। ऐसा करवाऊंगा एक क्वेश्चन नहीं छोड़ोगे। कोर्स में करवाया हुआ लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, कर लेना, एक क्वेश्चन नहीं छोड़ के आओगे। पहले भी बच्चे ने छोड़ा, अभी नहीं छोड़ेंगे। हमारे यहाँ पे CSAT को बोझ नहीं समझाता, they enjoy, they are enjoying CSAT। वो कहते हैं सर और डिफिकल्ट क्वेश्चन तो दो। वो ये नहीं कह रहे कि सर नंबर सिस्टम नहीं, वो कह रहे हैं सर कोई भी टॉपिक का दे दो। वीकली टेस्ट होता है सर 25 क्वेश्चन है ना, आप 40 डाल दो, 15 थे 30 डाल दो सर, बट अच्छे लेवल के क्वेश्चन चाहिए, रिपीटेड क्वेश्चन मत डालना। समझ रहे हो? क्योंकि they know about the concept, they know about the pattern, they know about the strategy of UPSC कि वो किस हिसाब से ट्रेंड चेंज कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने सही समय पे abhimanu IAS के साथ जुड़ लिया। अभी भी समय है, आप अगर जुड़ सकते हैं तो जुड़ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ। क्लियर? तो 27 क्वेश्चन ठीक करते ही हम अगले पड़ाव पे आ जाएंगे। बट वो 27 क्वेश्चन कौन से होंगे पता है किसी को? नॉट इवन मी, मुझे भी नहीं पता।
क्योंकि वो उसी को पता है, या तो जिसने पेपर बनाया या जो पेपर देगा और क्वालिफाई करेगा। अब इन 27 क्वेश्चन को क्रैक करने के लिए एक सिंपल सी स्ट्रेटजी है जिसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में। और मैं एक ही बात बोलूंगा कि ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, लाइक करो और सब्सक्राइब करो चैनल को, ताकि ऐसी वीडियो जब आपको मिले ना, आपको फायदा मिले, उसे आपको नुकसान ना हो। ठीक है, देखिए सबसे पहले व्हाट टू डू, हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहली बात, अपने मैं हमेशा देखो ये कॉन्सेप्ट है, मैं हमेशा बताता हूं कि ये व्हाट टू डू, अपने कॉन्सेप्ट्स पे काम करो, कॉन्सेप्ट्स पे काम करो, complete your syllabus, complete your syllabus, done. उसके बाद previous year question, previous year questions, previous year question हमें करना चाहिए टाइम टू टाइम, ठीक है। प्लस एंड में आके test series. Every exam has a circle. सबसे पहले क्या होता है, आप अपने कॉन्सेप्ट पे काम करो। दूसरा पड़ाव क्या होता है मेरा, कंप्लीट योर सिलेबस, कि जब आप सिलेबस कर रहे हैं कॉन्सेप्ट दूसरे टाइम पता चलेगा नहीं, ठीक है। ये स्टेप नंबर वन हो गया मेरा। स्टेप नंबर टू क्या मेरे पास, इसके बाद जब सिलेबस कंप्लीट हो जाए तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो। नंबर तीन क्या है मेरी टेस्ट सीरीज, ठीक है, टेस्ट सीरीज नंबर तीन हो गया। आप कहोगे सर टेस्ट सीरीज है कॉन्सेप्ट का क्या मतलब है? जब तक आप टेस्ट सीरीज नहीं लगाओगे ना, यू विल नॉट नो कि आपके लूप होल्स क्या हैं। आपको नहीं पता चलेगा कि आप कौन से चैप्टर में, कईयों का देखो नंबर सिस्टम बहुत अच्छा होता है, है ना। अब जरूरी थोड़ा ना कि जिसका नंबर सिस्टम है वो क्वालिफाई कर जाएगा, क्या पता उसका कोई और टॉपिक ठीक ना हो, क्या वो कहीं पे नेगेटिव मार्किंग कर दे, कुछ भी हो सकता है। तो ये समझ के मत चलिएगा कि हाँ उसका नंबर सिस्टम अच्छा है, ही और she will definitely crack the exam. ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। मैं एक ही बात मानता हूं, देखो सत्रह क्वेश्चन आए थे नंबर सिस्टम में से, जिसने नौ भी कर दिए होंगे ना, या जिसने आठ भी कर दिए होंगे, वो क्वालिफाई कर गया होगा। कोई जरूरी नहीं है कि सत्रह के सत्रह मुझे करने ही है। ये एक मिथ है कि सारे के सारे क्वेश्चन करने, नहीं, कोई जरूरी नहीं है। अगर जुड़ रहे हैं मार्क्स तो मैं अलग चीज कहता हूं, फिर तो हाँ you can, you have to try और हार्डली ट्राई करो। बट जब आपको क्वालिफिकेशन की बात आती है तो आप skipping of question is always there, is a right approach, clear. तो जब आप टेस्ट सीरीज लगाएंगे तो आपको क्या पता चलेगा कि आपके पास कौन-कौन से चैप्टर्स का डेटा मिसिंग है, या आप क्या कहोगे बेसिकली कि कौन-कौन से चैप्टर्स में मुझे नॉलेज नहीं है, मुझे और चाहिए, क्लियर। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, हाउ टू डू। अब मैंने बता तो दिया कैसे करना, हाउ टू डू, बट करना कैसे है। देखो सबसे पहली बात मैंने बात की कॉन्सेप्ट क्लियरिटी की, जब तक एक स्टैंडर्ड जगह से आप देखो, मैं हमेशा की बात कहता हूं, हाँ ठीक है, कई बच्चे कहेंगे सर बुक से भी तो पढ़ सकते हैं। एक बात याद रखना कि बुक से पढ़ना सही सही अप्रोच है। abhimanu का कोर्स करने के बाद खुद चलती फिरती आप बुक बन जाओगे, गारंटी दे सकता हूं मैं। एक बात सुनो मेरी ध्यान से, चलो सपोज करो आपने कि बुक नंबर वन पढ़ी, ठीक है, किसी बच्चे ने बुक नंबर टू पढ़ी, किसी ने बुक नंबर थ्री पढ़ी, किसी ने बुक नंबर फोर पढ़ी, किसी ने चारों पढ़ ली। चलो चारों वाले को तो थोड़ा साइड में रखते हैं, वो एक टीचर होता है, ठीक है। बुक नंबर वन पढ़ने वाला कुछ ज्यादा नॉलेज लेके बैठा है, बुक नंबर टू वाले कुछ अलग नॉलेज होगी, कहने का मतलब है ज्यादा का मतलब अलग, बुक नंबर थ्री वाले कुछ अलग होगी, बुक नंबर फोर वाले को अलग, बिकॉज हर बुक एक डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न पे डिजाइंड है। मतलब अगर एक बुक दूसरे से अलग नहीं होगी, उसमें ज्यादा डिफिकल्टी लेवल नहीं होगा या कॉन्सेप्ट ज्यादा नहीं होगा, तो उसे कौन खरीदेगा? यहीं पे काम आता है कॉम्प्रिहेंसिव बढ़िया अच्छा कोर्स। कॉन्सेप्ट क्लियरिटी कैसे मिलेगी? अच्छा कोर्स से, एक सी सेट का बढ़िया कोर्स, यानी abhimanu IAS का सी सेट कोर्स। मैं अगर एक्चुअल में आपसे बात करूं, मैं यहाँ पे 27 क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करा रहा, मैं यहाँ पे क्वेश्चन करा रहा हूं 100 प्लस मार्क्स के लिए, बात खत्म। मुझे मेरे बच्चों को उस रेस में नहीं दौड़ाना जिसमें लाखों बच्चा भाग रहा है। आप भागिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं, भेड़ चाल चलनी है चलो। वो जो रेस लगी हुई है ना कि मुझे क्वालिफाई करना है, मुझे क्वालिफाई करना है, भाई को जैसे तैसे करो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर याद रखना, उस रेस में भागने की बजाय उस रेस से अलग भागो। सौ नंबर की तैयारी करोगे तो क्या यार आएंगे नहीं मार्क्स? खुद सोच के देखो कितने कट जाएंगे, पांच दस नब्बे तो फिर भी आए, क्वालिफाई तो इजीली कर गए, बीस बाईस नंबर ऊपर ही हो क्वालिफिकेशन से। तो आपको समझना पड़ेगा कि बेसिकली आपको करना क्या है। बुक फॉलो करो, डजेंट मैटर, कोई भी नहीं। एक अच्छा कोर्स वो है जिसके अंदर बेसिक के साथ एडवांस, मतलब आप क्या कहो जीरो टू एडवांस लेवल पे गए हुए, वहां पे जाइए, वहां पे आपके लगे हुए हैं, क्या नाम है, डेमोज लगे उनको देखिए, लिख दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Clear? So what to do, how to do, course कर सकते हैं। दूसरी बात, आप माइक्रो कोर्स कर सकते हैं। माइक्रो कोर्स बेसिकली कहां पे काम आता है? जब मेरा ये चार नंबर होता है कि आपने टेस्ट टेस्ट तक लगा ली, उसके बाद आपको कोई पर्टिकुलर चैप्टर करना है, उसको बताऊंगा मैं थोड़ी देर में कि how micro course can can be achieved, point number four can be achieved through micro course, कैसे। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, what if exam be like 2023। अब ये है क्वेश्चन काम का।
क्या होगा अगर एग्जाम 2023 जैसा ही हुआ? अब बहुत सारे मेरे युवा साथी हैं, भाई बहन हैं, तो इसी डर में जी रहे हैं। ये एक्चुअली मैंने क्वेश्चन नहीं बनाया, ये क्वेश्चन बार बार मेरे पास व्हाट्सएप पे आता है कि सर तैयारी तो हम कर रहे हैं, हम एक्स वाई जेड जगह से पढ़ रहे हैं, कर रहे हैं, क्योंकि मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं। आप गाइडेंस लीजिए, कॉल कीजिए, ठीक है। Number is nine five one triple seven one six seven, इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, तो पूरी गाइडेंस मिलेगी कि सर अगर 2023 की तरह ही 2024 का पेपर है तब हम क्या करेंगे। मैंने सिर्फ एक ही बात बोली है कि जो बच्चा 23 का क्वालिफाई कर गया वो 24 का भी कर जाएगा, बट अगर आपने 23 का क्वालिफाई नहीं किया या आप रह गए या आपका अभी अटेम्प्ट है, तो आपको कुछ अलग करना पड़ेगा 2024 के पेपर को क्रैक करने के लिए अच्छे नंबरों से। क्योंकि देखो मैं उस सोच में, उस दृष्टिकोण से बिल्कुल किसी एग्जाम को नहीं देखता कि वो मुश्किल था या आसान था, या कितने बच्चों ने पास किया या कितनी कट ऑफ गई, ये सब इररेलेवेंट, इररेलेवेंट बातें हैं। अगर कोई व्यक्ति या कोई व्यक्ति विशेष, मैं बात करूं, क्लियर, या कोई देखो जैसे बात करते हैं इंटेलिजेंट पर्सन हो गया कोई, है ना, कोई, आप क्या हो गए जैसे बीटेक वाला स्टूडेंट्स हो गया, अच्छा, और क्या बोल सकते हो कि कोई इंजीनियरिंग वाला हो गया, कोई और ज्यादा इंटेलिजेंट, किसी ने मास्टर्स की हुई है मैथ में, क्या वो क्वालिफाई कर पाएगा? नहीं, वो एक अलग पढ़ाई है, ये एक अलग पढ़ाई। मैं अगर बेसिकली बात करूं सी सेट के लिए आपको अलग से तैयारी की जरूरत पड़ती है हमेशा। रीजन क्या है, जैसे आपके पास एक क्वांट है, ठीक है, नंबर एक पे मेरे पास क्वांट है, नंबर दो पे मेरे पास reasoning है, और नंबर तीन पे मेरे पास इंग्लिश। मुझे इन तीनों में चलना है, ठीक है, मुझे इन तीनों में अलग अलग चलना है। सबसे ज्यादा वेटेज किसकी आज के टाइम में मेरे पास क्वांट की है, सबसे ज्यादा वेटेज भी है क्वांट, उसके बाद English, then we have reasoning. Quant में अच्छे खासे मेरे पास पैंतीस से चालीस क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, बीस से पच्चीस क्वेश्चन इसमें, और reasoning का डाटा थोड़ा सा कम हो चुका है। बट इसका मतलब ये तो नहीं कि reasoning को छोड़ दिया जाए। अगर 2023 की तरह पेपर आता तो आपको कुछ नहीं करना, आपको अपने कॉन्सेप्ट पे काम करना है, आपको वीक, आपको एग्जामिनर के वीक पॉइंट को ढूंढ रहे हैं बेसिकली। मैं अगर बेसिकली बात करूं, जैसे हमारे एम एस धोनी साहब थे ना, क्रिकेट के, हमारे जो कप्तान रह चुके हैं, वर्ल्ड कप जितवाया, क्लियर, उनकी स्ट्रेटजी क्या होती थी, वो दूसरे के वीक पॉइंट को देखते थे। जहां तक मैंने एनालिसिस किया, यहां पे आउट हो सकता है, यहां पे हम गेम जीत सकते हैं, ठीक है। तो एग्जामिनर का वीक पॉइंट कहां है, जहां पे वो आसान क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है।
जहां पे वो आपसे आसान क्वेश्चन पूछ रहा है। आपका reasoning की बात करो, coding decoding, blood relation, ranking and order, ये ऐसे एक टॉपिक है जहां से क्वेश्चन आ रहा है। और जैसे नंबर सीरीज बहुत इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, डीआई का हो गया, कभी कभार पूछ लेता है वो आपसे, ठीक है। क्वांट को अगर बात करें, आपका परसेंटेज से आसान क्वेश्चन आ रहा है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से क्वेश्चन आ रहा है आसान आ रहा है, मिक्सचर एलिगेशन का क्वेश्चन आसान है, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट का आसान है, नंबर सिस्टम के भी सत्रह में से आठ को आठ नौ क्वेश्चन आसान है, जो सिंपल रिमाइंडर थ्योरम पे यूनिट डिजिट पे है, ठीक है, क्या रिमाइंडर बचेगा नहीं बचेगा, ठीक है, सारा कट जाता तो जीरो, इस तरह के क्वेश्चन हो गए, क्लियर। इंग्लिश में कॉम्प्रिहेंशन, यहाँ पे बच्चे लैक आते हैं, मुझे पता है, यहीं पे सबसे ज्यादा नेगेटिव मार्किंग करवाते हैं, तो ये इसको अवॉइड करना है मुझे। तो याद रखिए, जब भी आप ऐसा कुछ करें, डर लगे तो कुछ मत करो, अपनी स्ट्रेटजी को चेंज करने की कोशिश करें कि तेईस में मैंने ऐसे क्या गलती की जो चौबीस में ना दोहराऊं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या, how to select questions. देखो इसका कोई पैटर्न नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से आ सकता है। अगर मैं बेसिकली बात करूं, मैं सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस की नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो प्लस आपके कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हो, उन उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के बाद ही मैं डिसाइड कर पाऊंगा मुझे कौन सा क्वेश्चन करना चाहिए कौन सा नहीं। Because होता क्या है, जब आप बहुत सारे क्वेश्चंस कर लोगे ना, मतलब पर्टिकुलरली क्वेश्चंस कर लोगे, ठीक है, तो आपको थोड़ा थोड़ा आभास होना शुरू हो जाएगा, क्या इस तरह का क्वेश्चन आपने देखा, क्या इस तरह का क्वेश्चन किया, बस वहीं से एक चेंज शुरू होती है जहां पे आपको ये सब चीजें पता होनी चाहिए कि क्या है क्वेश्चन मेरे करने लायक है, क्या कर पाऊंगा या कर पाऊंगी। ये सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस है ही आप बता सकते हैं, इसका और कोई मेथड नहीं आता। Clear. Why skipping of question needed? अच्छा एन आएगा, skipping of question is needed. देखो क्वेश्चन को स्किप करना एक आर्ट है, कला है, ऐसा नहीं कि देखा और स्किप कर दिया। सबसे पहले आप क्वेश्चन को रीड करें, ठीक है, then think about it. अगर तो आपको लग रहा है कि आता है तब करो, अदरवाइज स्किप कर दो, छोड़ दो उस क्वेश्चन को CSAT के लिए। रीजन रीजन ये है कि स्किपिंग ऑफ क्वेश्चन हर किसी के बस की बात नहीं है। ये जब ही आएगा जब आपने टेस्ट सीरीज लगाई होगी, मैं बता रहा हूं। ये एक आर्ट है, ये एक कला है जो टेस्ट सीरीज से मेरे पास आती है, जो किससे आती है, टेस्ट सीरीज से मेरे अंदर आएगी। टेस्ट सीरीज में क्या होगा, वहां पर नेगेटिव मार्किंग का डर है, और स्किपिंग ऑफ क्वेश्चन जो नहीं करता नेगेटिव मार्किंग सबसे ज्यादा उसी के होते हैं कि नहीं ये भी कर दो वो भी कर दो, नहीं ऐसा नहीं होता। दो हज़ार तेईस में बहुत सारे बच्चों ने गलती की है, पेपर मुश्किल आया, ज्यादा करने के चक्कर में ओवर अटेम्प्ट कर दिया और वहां पर नेगेटिव मार्किंग और खेल खत्म हो गया। तो इसको थोड़ा सही देखिए, ठीक है। How micro course can help us, micro course कैसे हेल्प कर सकते हैं मुझे? जो मेरा पार्ट नंबर फोर था टेस्ट सीरीज से कॉन्सेप्ट तक। वो कैसे मुझे हेल्प करेगा, देखो मैं बताता हूँ। सपोज कीजिए मैंने नंबर सिस्टम किया, नंबर मैंने टेस्ट टूस लगाया, मुझे नंबर सिस्टम के क्वेश्चन नहीं है। अब मेरे पास क्या चाह रहा है, मेरे पास सब क्या चाह रहा है, देखो मैं बताता हूँ आपको, इसको यही मैं रोकूंगा, ठीक है। देखिए छोटे कोर्सेज बड़े रिजल्ट, abhipedia micro courses, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है, वीडियो कोर्सेज, छोटे कोर्सेज। देखो अब देखो जरा ध्यान से समझिएगा, इस पॉइंट को जो समझ गया ना बच्चा वो तो बेड़ा पा रहा है उसका। देखो जैसे math and mental ability number system है, सबसे पहले नंबर सिस्टम का मुझे क्या करना होगा, उसके मुझे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की एनालिसिस चाहिए, भाई कितने कितने क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो जब आप माइक्रो कोर्सेज के ऊपर जाओगे नंबर सिस्टम में, तो यहाँ पे क्लिक करते ही आपके पास क्या खुल जाएगा, प्रीवियस ईयर प्रीलिम्स एनालिसिस, कि प्रीलिम्स में कितने कितने क्वेश्चन आए हुए। देखो सबसे पहले दो हज़ार तेईस में सत्रह क्वेश्चन, दो हज़ार बाईस में दस क्वेश्चन, इक्कीस में नौ क्वेश्चन, बीस में पंद्रह क्वेश्चन, उन्नीस में सात क्वेश्चन, इस हिसाब से क्वेश्चन पे आए हुए हैं, क्लियर, इस हिसाब से क्वेश्चन आए हुए हैं। तो यहां से मुझे पता चला हाँ नंबर सिस्टम के क्वेश्चन तो अच्छे खासे आए हुए हैं। फिर ट्राई फॉर फ्री करो, ठीक है। देखो ग्यारह लेक्चर हैं, ठीक है। इन ग्यारह लेक्चर्स में क्या है, आपके पास पहले पांच से छह सात लेक्चर्स के अंदर पूरा का पूरा थ्योरी और आपका क्वेश्चन पार्ट है। उसके बाद लास्ट के चार से पांच लेक्चर में ना आपको सिर्फ और सिर्फ previous year lecture, previous year और लेक्चर नहीं क्वेश्चंस कि पंद्रह में क्वेश्चन, सोलह में क्वेश्चन, जो जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं वो सारे क्वेश्चन वीडियो के तौर पे हमें समझाए हुए हैं। क्लियर, क्लियर होगी बात। यहाँ पे मेरे पास जो जो चाहिए, क्या क्या चाहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहिए, एनालिसिस चाहिए, दोनों मेरे पास है। यहाँ पे वेब नोट्स क्या है, आपका थ्योरी पार्ट, जो जो नंबर सिस्टम में डेफिनेशन है, कुछ भी है सब यहाँ पे। और फोर फोर्टी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, मतलब प्रीवियस ईयर के साथ मुझे यहाँ पे प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मिल रहे हैं। कितने रुपए में, एक सौ सत्तर रुपए में। इसको आप टेस्ट की तरह भी दे सकते हो, और सिर्फ कितने रुपए का, थ्री फिफ्टी टू रुपीज का। कितने टाइम के लिए, एक सौ पैंसठ दिन के लिए। बट मुझे तो अभी पेपर देना है दो तीन महीने के बाद, खत्म बात। तो इतने में तो खत्म हो ही जाएगा। दस ग्यारह लेक्चर करने में कितना टाइम लगेगा, तीन से चार दिन, खत्म बात। पांच दिन लग जाएंगे मैक्सिमम। पांच दिन में पंद्रह से बीस क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे मेरे। इस तरीके से माइक्रो कोर्स आपको हेल्प करने वाला है। समझ आ गई बात, क्लियर। तो इस तरीके से आप लोग अपने माइक्रो कोर्स के थ्रू तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट चलिए, from where we can get previous year questions with solutions. इसका भी सोल्यूशन मेरे पास क्या है, इसका भी सिर्फ एक एक सोल्यूशन है मेरे पास, माइक्रो कोर्स। अभी आपको पोर्टल पे दिखाया मैंने कि माइक्रो कोर्सेज कैसे कर सकता हूं मैं, लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, जाइए वहां पे सब मिलेगा आपको। सबसे बड़ी बात क्या होती है, सोल्यूशंस। किसी भी टॉपिक के क्वेश्चंस का सोल्यूशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इतना टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, टॉपिक समझ के भी क्वेश्चन हुआ फिर, क्योंकि क्वेश्चंस के अंदर क्या होता है, सिलेक्टेड से टॉपिक्स होते हैं जो एग्जाम में आते हैं। Clear. So it's all about today's.
क्लास। क्लास नहीं थी ये, मैंने आपको समझाया था कि what strategy you must follow for your prelims, prelims 2024। Clear? तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Target 27 अचीव करेंगे, सब मिलके करेंगे। मैं मिलता हूं आपको डेली 11 बजे मंडे टू सैटरडे लाइव आते हैं, वहां पे जुड़िए मेरे साथ। क्लियर? डेली मैं एक माइक्रो लेक्चर लेके आ रहा हूं, उस लेक्चर को देखिए, उसमें क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं और एक बढ़िया सा कॉन्सेप्ट होता है। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। माइक्रो कोर्स का लिंक दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.